एक बहुत घना जंगल था एक दिन एक शिकारी उस जंगल में शिकार करने आया जंगल में उसने एक सुन्दर हिर्नी को देखा हिर्नी ने एक छोटे शावक को जन्म दिया था हिर्नी और शावक घूम रहे थे शिकारी हिर्नी का शिकार करने के लिए बंदुक से गोली चलाता है गोली हिर्नी की टांग में लगती है हिर्नी भागती भी नहीं और वहीं बैठ जाती है छोटा शावक भी मा के पास बैठ जाता है शिकारी दोड़ता हुआ हिर्नी के पास आता है उसने देखा कि हिरनी की आँखों में आसू निकल रहे हैं और एक बहुत छोटा शावक उसके पास बैठा है शिकारी को यह द्रिश्य देखकर पस्तावा हुआ शिकारी तुरंत हिरनी को अस्पताल ले गया डाक्टर ने हिरनी के पैर में लगी गोली निकाल ली गोली निकलने से हिरनी स्वस्त हो जाती है शिकारी बहुत खुश होता है वह हिरनी को वापस जंगल में छोड़ाता है हिरनी और छोटा शावक फिर से जंगल में घास खाने लगते हैं विद्यार्थि मित्रो इन वाक्यों को सुनिए क्रमशह छवाक्यों इन वाक्यों में जिन शब्दों के नीचे रेखा की गई है उसे संग्या कहा जाता है संग्या की परिभाशा सुनिए जिन शब्दों से व्यक्ती, वस्तू, जाती, पदार्थ का बोध हो उसे संग्या कहते हैं निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए एक, राम और लक्ष्मन भाई थे दो, हिमालय उंचा परवत है तीन, गुलाब का फूल अच्छा है चार, रमेश हर रोज कूल जाता है पांच, सब गांधी नगर जा रहे हैं छे, आज बिल्ली दूद पी गई आज बिल्ली दूद पी